हेलो बच्चों, स्वागत है आपका Vidya Aradhana Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है आशीष आनंद आचार्य और इस वीडियो लेक्चर को माना जाएगा लेवल टू है ये Kinematics के demo lectures का, ठीक है। डिफिकल्टी लेवल थोड़ी सी ज्यादा होगी, लेकिन आपके again examination point of view से बहुत ज्यादा फायदेमंद होगा। तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप हाईली अलर्ट होकर के नोटबुक पेन के साथ जो मैं बोलूंगा करने के लिए उसको आप लगातार करते भी रहेंगे। ऐसी ही सिर्फ हालत में आप कुछ सीख पाएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग एक क्वेश्चन के साथ। सिंपल सा क्वेश्चन है, पहले आप उसे अटेम्प्ट करेंगे, उसका डिस्क्रिप्शन यहां पर मैं दूंगा और देखते हैं उससे क्या-क्या सीखा जा सकता है। क्वेश्चन यह है कि a particle starts from rest, लिखिए आप नोटबुक में, a particle starts from rest and travels with constant acceleration. Acceleration के बारे में यह लिखा हुआ कि एक्सेलरेशन कितना है नहीं पता, लेकिन एक्सेलरेशन है कांस्टेंट, ठीक है ना। अब पूछा क्या जा रहा है सवाल में? सवाल यह है, find ratio of, find ratio of displacements covered in first second, displacement covered in first second, पहले सेकंड में होने वाला डिस्प्लेसमेंट और उसके जस्ट अगले वाले सेकंड में यानी नेक्स्ट सेकंड में होने वाले डिस्प्लेसमेंट, इन दोनों का रेशो पूछ रहा हूं। Find ratio of displacements covered in first second to that of next second, उसके ठीक अगले वाले सेकंड में होने वाले डिस्प्लेसमेंट का, इन दोनों का आपस में रेशो क्या होगा, यही सवाल है। तो एक बार वीडियो को पॉज कर लो और पूरा समय लो, है ना। पूरा समय का मतलब है यहां पर तीन से चार मिनट, पूरा समय लो और इस क्वेश्चन को सॉल्व करके फाइनल किसी ना किसी एक आंसर तक पहुंचाओ। गलत करने से बिल्कुल मत डरना। Alright, all the best. Okay, तो I hope so आपने वीडियो को पॉज किया और क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है। मैं भी यहां पर समझने की कोशिश करता हूं। सबसे पहले तो ये फर्स्ट सेकंड का आखिर मीनिंग क्या है? फर्स्ट सेकंड का मीनिंग है मैं अपनी आंखों को बंद रखे हुए हूं और ठीक जीरो सेकंड पर मैं अपनी आंखों को खोला और zero second, point one second, point two second, point three, point four, point five, इस तरह करते करते वन सेकंड जब हो गया मैं अपनी आंखों को बंद कर लिया। मतलब जीरो से वन सेकंड तक का टाइम इंटरवल, इसी को कह रहे हैं फर्स्ट सेकंड। जीरो सेकंड से शुरू किया गया और वन सेकंड तक गए, यही कहलाएगा फर्स्ट सेकंड। जैसे पहला दिन, पहला दिन का क्या मतलब होता है? जीरो टाइम से लेकर के ट्वेंटी फोर आवर्स का टाइम, इसी को कहते हैं पहला दिन। ठीक उसी तरह से फिर नेक्स्ट सेकंड का आखिर क्या मीनिंग होगा, नेक्स्ट डे का क्या मतलब होता है? ट्वेंटी फोर आवर्स से शुरुआत होती है और उसके बाद फोर्टी एट आवर्स तक जाते हैं, यही तो मतलब होता है नेक्स्ट डे का। तो नेक्स्ट सेकंड का आखिर यहां पर क्या मतलब निकाल रहे हो? नेक्स्ट सेकंड का मीनिंग है वन सेकंड से टू सेकंड्स तक। तो ये तो मैं क्वेश्चन का मीनिंग अभी तक केवल बताया हूं, क्वेश्चन को तो सॉल्व करना अभी शुरू ही नहीं किए हैं। चलो ऐसा मान लेते हैं कि एक्सेलरेशन का वैल्यू है ए के बराबर, इनिशियल वेलोसिटी सवाल में दी हुई थी जीरो है। तो देखें ध्यान से, आसान सवाल है। Displacement, displacement from zero second to one second, मैं कोई कंफ्यूजन नहीं चाहता। जीरो सेकेंड से वन सेकेंड तक का डिस्प्लेसमेंट, चलो S equals to U T plus half A T square use कर लेते हैं। इनिशियल वेलोसिटी जीरो, तो हाफ ए टी स्क्वायर के मुताबिक हाफ एक्सेलरेशन ए मान लिया गया और टी वन सेकेंड है जो कि इसका square. Numerically A by two आ जाएगा, लेकिन ऐसा यूनिट के साथ इसका आंसर होना चाहिए ए बाई टू, लेकिन मीटर्स में। नेक्स्ट बात करता हूं मैं, अब देखना यहीं से कंफ्यूजन की शुरुआत होगी। Displacement, displacement from zero second to two seconds, zero से एकदम शुरुआत से लेके दो सेकंड तक का डिस्प्लेसमेंट, चलो पता करते हैं। उसके लिए भी इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी मतलब एकदम समय की शुरुआत पर का वेलोसिटी, जीरो सेकंड पर का वेलोसिटी यानी initial velocity which was zero.
तो जीरो है इनिशियल वेलोसिटी, ut वाला टर्म जीरो हो गया, half A T square, again we have half of A multiplied by two seconds का होल स्क्वायर। अगर मैं यूनिट की बात ना करूं तो ये लिखा हुआ है टू ए, मीटर्स में फिर रहेगा ये, ठीक है। लेकिन क्या इन दोनों का रेशो निकालने के लिए कहा गया था? अगर आप यही आंसर निकाले हुए हैं, इन्हीं दोनों चीजों का अगर आप रेशो निकाले हुए हैं तो आंसर गलत है। क्यों आंसर गलत है? क्योंकि ये जीरो से टू सेकेंड निकाला हुआ है, ये नेक्स्ट सेकेंड की बात नहीं हुई है। यहां पर हमें क्या चाहिए? Displacement from one second to two second. तो एक सेकेंड से दो सेकेंड के बीच में क्या डिस्प्लेसमेंट होगा? मान लो तुम्हारे पास पैसा लगातार बढ़ते जा रहा है डे बाय डे। एक दिन के खत्म होने के बाद आपके पास सौ रुपए थे, लेकिन दो दिन के खत्म होने के बाद आपके पास चार सौ रुपए थे। एक दिन के खत्म होने के बाद एक सौ रुपए थे और दो दिन के खत्म होने के बाद चार सौ रुपए थे। तो सिर्फ दूसरे वाले दिन में कितना पैसा आया? पैसे की भाषा आप ज्यादा अच्छे से समझते होंगे। खैर, तो ये शून्य से जीरो से टू सेकेंड तक का डिस्प्लेसमेंट है, तो इसमें हमें घटाना होगा इस वाले वैल्यू को, तो हमें समझ में आएगा कि सिर्फ एक सेकंड से दो सेकंड के बीच में डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ। तो इतना करिए आप कैलकुलेशन, ये ए बाई टू लिखा हुआ है जबकि ये टू ए लिखा हुआ है, दोनों को आपस में घटा देंगे, मुझे जो मिलेगा वो है three by two times A. Unit रहेगा सबका, प्रत्येक चीज का यूनिट है मीटर ही। अब सवाल में यह जरूर पूछा जा रहा है कि इस क्वांटिटी का, इस क्वांटिटी का और इस क्वांटिटी का रेशो क्या होगा। तो इन दोनों चीजों का अगर रेशो पता किया जाएगा तो वन इज टू थ्री होगा। लेकिन इसमें नया क्या था, इसमें सीखने के लिए क्या है हमारे पास? सीखने के लिए हमारे पास यह है कि अगर Kinematics का कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए, ठीक है, आप किसी भी बुक से क्वेश्चन को सॉल्व करें, किसी भी टीचर से आप सीखें, Kinematics का कोई भी क्वेश्चन अगर आप सॉल्व करेंगे, उस क्वेश्चन का वेलोसिटी टाइम ग्राफ भले ही सवाल में पूछा जाए चाहे ना पूछा जाए, वेलोसिटी टाइम ग्राफ को जरूर ड्रॉ करेंगे, ठीक है। और हम लोग इसी क्वेश्चन में अब फाइनली सीखने जा रहे हैं वेलोसिटी टाइम ग्राफ किस तरह से हमें जल्दी से और ज्यादा बेहतरीन समझ के साथ आंसर दे सकता है। तो सीखो, ये वेलोसिटी है, ये वेलोसिटी एक्सिस है और ये टाइम एक्सिस है, और सवाल के मुताबिक समय की बिल्कुल शुरुआत में वेलोसिटी थी कितनी? जीरो के बराबर। तो पहला पॉइंट ये रहा। थोड़ा सा समय बीतेगा वेलोसिटी बढ़ चुकी होगी, थोड़ा सा और समय बीतेगा वेलोसिटी बराबर मात्रा में फिर से बढ़ेगी, वेलोसिटी बढ़ते चली जाएगी और इस प्रकार से एक स्ट्रेट लाइन होगा, एक स्ट्रेट लाइन होगा जो कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ में हमें नजर आएगा। ये स्ट्रेट लाइन ही अपने आप में रिप्रेजेंट कर रहा है मोशन ऑफ द पार्टिकल। एकदम शुरुआत में वेलोसिटी बिल्कुल जीरो, जैसे जैसे समय बीत रहा है वैसे वैसे वेलोसिटी बढ़ते चली जा रही है। अब आपको यह जानकारी पहले से होनी चाहिए कि इस वेलोसिटी टाइम ग्राफ से किस प्रकार से डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट किया जाता है। ठीक है, तो अगर मैं पूछा हूं एक सेकंड में, माना कि ये एक सेकंड है, अगर मैं पूछा हूं एक सेकंड में पता करिए क्या होना चाहिए डिस्प्लेसमेंट, तो सिर्फ इस ग्राफ को देख करके भी बताया जा सकता है कि क्या होना चाहिए डिस्प्लेसमेंट। सिर्फ इतने से पोर्शन का area, this area represents, area is displacement, displacement in first second. पहले सेकंड के दौरान होने वाला डिस्प्लेसमेंट ज्यादा कुछ नहीं, इस छोटे से ट्रायंगल का एरिया ही है। तो अब सोचो, अच्छा मैं इतना क्यों लिखा हूं, ताकि आप नोटबुक में प्रॉपरली इस बात को लिखें और कुछ ना कुछ सीखें। वीडियो लेक्चर देखने से आप नहीं सीखेंगे। वीडियो लेक्चर देखने के बाद जब आप भूल जाएंगे और उसके बाद रिवीजन करेंगे तब जाके आपको समझ में आएगा। ठीक है, तो सिंसियरिटी आपके तरफ से एक्सपेक्टेड है। खैर, तो इस एक सेकंड के बाद वाले सेकंड में डिस्प्लेसमेंट ये कैसे इसी ग्राफ से समझा जा सकता है, सोचो। अगर ये मान लिया जाए दो सेकंड वाला टाइम है, तो मैं देखो अलग तरह से शेड कर रहा हूं इसे। ये वाला जो एरिया है इसका शेप जो भी है, लेकिन ये जो भी एरिया बना हुआ है ना यहां पर, यही एरिया रिप्रेजेंट कर रहा है डिस्प्लेसमेंट इन नेक्स्ट सेकंड, सिर्फ इतना सा। समझ पाए? ये जो नए तरह से मैं शेड किया हूं ना, यही हमारा नेक्स्ट सेकंड का एरिया है। और अगर इस बात को समझे तो देखो अब सवाल कितना आसान है। चलो मान लेता हूं ये है डेल्टा ए, इस एरिया का नाम रख दिया मैं डेल्टा ए। तो ये ऑब्जर्व करो यहां पर कि यहां पर ये एक ट्रायंगल बना जिसका अगेन एरिया डेल्टा ए ही तो है। जितना यहां का एरिया उतना ही यहां इस छोटे से ट्रायंगल का एरिया, इतने से पोर्शन का एरिया। और सिमिलरली फिर यहां पर जो रेक्टेंगल के जैसा बचा हुआ है अभी, इसको भी हम लोग दो पार्ट्स में डिवाइड कर दें अगर, तो ये भी तो दो बार वही वाला एरिया है। तो कुल मिला के अगर मैं गिनूं, कुल मिला के अगर मैं गिनता हूं तो ये कितना एरिया बना हुआ था, ये था डेल्टा ए, और यहां पर ये दोनों ही मिलके बन गए टू टाइम्स डेल्टा ए। तो सिर्फ पहले वाले सेकंड में होने वाला डिस्प्लेसमेंट अगर इस एरिया से गिना जा रहा है तो सिर्फ अगले वाले सेकंड में होने वाला डिस्प्लेसमेंट जरूर से delta A plus two delta A यानी थ्री डेल्टा ए होना ही चाहिए था। ये अगर डिस्प्लेसमेंट, अगर एस नॉट बोल रहा हूं अगर मैं, तो नेक्स्ट सेकंड में होने वाला डिस्प्लेसमेंट थ्री टाइम्स एस नॉट होना ही चाहिए। लेकिन इस मेथड से सीखने का क्या फायदा है, एक नए डायग्राम में जान लेते हैं। ये वही पुराना वेलोसिटी वर्सेस टाइम ग्राफ इसी पार्टिकल के लिए, ठीक है, और वेलोसिटी इस तरह से बढ़ रही थी। अब देखो, पुरानी सीखी हुई अभी तक के वीडियो लेक्चर की सारी बातों को यहां पर मैं समराइज कर रहा हूं, और देखो कितने सारे क्वेश्चंस यहां पर कवर हो रहे हैं। अगर मैं एक सेकंड के बाद बजाय टी सेकंड्स बोलता और फिर टी से लेके टू टी सेकंड्स बोलता, तो यहां पर भी मतलब समझे, जीरो से वन सेकंड, वन से टू सेकंड, नहीं नहीं नहीं, जीरो से टी सेकंड्स, टी का वैल्यू कुछ भी है, और टी से टू टी सेकंड्स, कुछ इस तरह से अगर मैं सवाल पूछा होता तो भी यहां पर जो एरिया निकल के आ रहा है वो अगर एस नॉट है तो यहां पर थ्री एस नॉट होना ही है, वन इज टू थ्री का रेशियो आएगा ही आएगा। और तो और इसके आगे की भी बात आप कर सकते हो इस ग्राफ से। अगर ये एरिया को मैं गिन लेता हूं एस नॉट, तो थर्ड वाले पार्ट में यहां पर यानी टू टी से लेके थ्री टी तक अगर एक एक सेकंड गिन रहे हैं तो जीरो से वन सेकंड, वन से टू सेकंड, अब मैं बात कर रहा हूं टू से थ्री सेकंड्स, तो ये वाला एरिया आखिर कितना होने वाला है इसे भी बताया जा सकता है। ध्यान से देखना डायग्राम को जरा, मैं दूसरे कलर से दिखाने की कोशिश करता हूं। चलो, ये पूरा एक पोर्शन एस नॉट ही तो है, और उसके बाद फिर से ये एस नॉट ही तो है, ये एस नॉट ही तो है, फिर से ये एस नॉट ही तो है, ये एस नॉट ही तो है। तो इस बार जो एरिया निकल के आया हमारे पास वो 5 टाइम्स एस नॉट के बराबर। फिर नेक्स्ट वाला बिना डायग्राम बनाए ही सोचा जा सकता है कि सेवन एस नॉट के बराबर होगा एंड सो ऑन। इसको आगे एक्सटेंड कर सकते हैं हम लोग। तो सीखने को क्या मिला, देखो अगर कोई पार्टिकल रेस्ट से चलना शुरू करे तो पहले किसी भी टाइम इंटरवल में जितना भी वो ट्रेवल करेगा ठीक उतने ही टाइम इंटरवल में उसके आगे अगर देखें तो 3 गुना ट्रेवल करेगा, और फिर से उतने ही टाइम इंटरवल में फिर से देखें तो एकदम पहली बार जितना ट्रेवल किया था उसका 5 गुना ट्रेवल करेगा। जो सक्सेसिव टाइम इंटरवल्स में डिस्प्लेसमेंट होता है, सक्सेसिव टाइम इंटरवल्स में जो डिस्प्लेसमेंट होता है, फर्क नहीं पड़ता एक सेकंड की बात कर रहे हो कि नहीं। एक पार्टिकल रेस्ट से चलना शुरू करता है, पहले मिनट में जितना ट्रेवल किया उसका 3 गुना दूसरे मिनट में ट्रेवल करेगा, और पहली बार जितना ट्रेवल किया था उसका 5 गुना तीसरे मिनट में ट्रेवल करेगा, और जो पहली मिनट में ट्रेवल किया था उसका 7 गुना चौथे मिनट में ट्रेवल करेगा एंड सो ऑन। अगर क्वेश्चन को ऐसे फ्रेम किया जाए, एक पार्टिकल है, नया क्वेश्चन लिखने का जरूरत नहीं है आपको, सीखिए बस। एक पार्टिकल है जो रेस्ट से चलना शुरू करता है, परफेक्ट, लेकिन वो थर्ड सेकेंड में, थर्ड सेकेंड में ट्रेवल करता है, लिखा हुआ है सवाल में, थर्ड सेकेंड में ट्रेवल करता है 25 मीटर्स। बताइए कि सेवेंथ सेकेंड में वो कितना ट्रेवल कर चुका होगा, सिर्फ सेवेंथ सेकेंड में कितना ट्रेवल कर चुका होगा, कैसे समझोगे? देखो इस एनालिसिस से, इसको सीखने में समय लगेगा आपको, लेकिन एक बार सीख जाओगे कठिन से कठिन क्वेश्चंस आसान हो जाएंगे आपके लिए। अगर सवाल में लिखा हुआ है थर्ड सेकेंड में, तीसरे सेकेंड में 25 मीटर की दूरी तय की गई, फाइव एस नॉट का वैल्यू दिया हुआ है 25 मीटर, समझे बात? ये फाइव एस नॉट का वैल्यू दिया हुआ है 25 मीटर, तो कोई भी देख के बता सकता है कि एस नॉट का वैल्यू जरूर से 5 मीटर है। तो पहले सेकंड में 5 मीटर ट्रेवल किया गया, दूसरे सेकंड में 15 मीटर ट्रेवल किया गया, तीसरे सेकंड में वो तो दिया ही था 25 मीटर ट्रेवल किया गया, चौथे सेकंड में seven into, uh, seven into S naught यानी कि 35 मीटर ट्रेवल किया गया, फिर 45 मीटर ट्रेवल किया गया, फिर 55 मीटर ट्रेवल किया गया एंड सो ऑन। आप सेवेंथ सेकंड क्या किसी भी सेकंड में आप डायरेक्ट बता सकते हो इस तरह से गिनते हुए। थोड़ा सा और समय लगा लो तो आप फॉर्मूला तक डेवलप कर सकते हो। मैं अगर तुमसे केवल फर्स्ट सेकंड में पूछ लूं, मान लो फर्स्ट सेकंड में कितना डिस्प्लेसमेंट है, तो फर्स्ट सेकंड में तो डायरेक्ट पता चल रहा है हमें कितना है आंसर, 5 मीटर का। समझ पाए मेरी बात? तो इस तरह से जो कंसेक्यूटिव टाइम इंटरवल्स में डिस्प्लेसमेंट्स कवर्ड होते हैं एक रेस्ट से शुरू करने वाले पार्टिकल के लिए, वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा इस तरह का रिजल्ट आता है। और इसका फिर स्कोप, इसके क्वेश्चंस को फ्रेम करने की पॉसिबिलिटी यहां भी है। देखो अगर तुम समझ गए तो यहां भी है। एक ऑब्जेक्ट को अगर जस्ट रेस्ट से छोड़ दिया जाए और वो फ्री फॉल में गिरने लगे, तो पहले सेकंड में, वहां भी तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो है ना, तो वहां पर भी पहले सेकंड में आप ऐसा पाएंगे 5 मीटर की दूरी तय करता है पार्टिकल, दूसरे सेकंड में फिर वो तय करेगा 15 मीटर की दूरी, तो कुल मिला के 0 से 2 सेकंड में 20 मीटर की दूरी है ना। तो इस नजरिए से भी समझा जा सकता है एक ऐसे पार्टिकल के बारे में जो कि रेस्ट से चलना शुरू करे। तो I hope आपको काफी कुछ यहां पर सीखने के लिए मिला। और एक और फिलोसॉफिकल बात, बात यह है कि <clears throat> जब कभी रेस्ट एंड मोशन चैप्टर के क्वेश्चंस को आप सॉल्व करें, तो चाहे क्वेश्चन में बोला जाए चाहे ना बोला जाए, चाहे टीचर आपसे बोलें चाहे ना बोलें, आप वेलोसिटी टाइम ग्राफ के टर्म्स में उसी पर्टिकुलर क्वेश्चन को जरूर समझिए। गारंटीड है आपको ज्यादा कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये लेवल 2 था हमारा वीडियो लेक्चर का। नेक्स्ट है वीडियो लेक्चर लेवल 3 का। याद रखो, देखने के लिए सभी इनवाइटेड हैं, लेकिन एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ उन्हीं बच्चों को फायदा होगा जो JEE Main या एडवांस्ड का प्रिपरेशन कर रहे हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में।